हेलो फ्रेंट्स वेलकम बैक तो माई चैनल दिव्या बेवी लाइफ तो आज के वीडियो बहुत ही श्पेशल वीडियो है कासकर उन ममाज के लिए जिनका भी फिलाल में ही बेवी हुआ है और मन में बहुत सारी कोशन्स है कि बेवी का हम ध्यान कैसे रखे हैं सर्दिया हैं के कैसे करें मान में बहुत सारी कोशन्स होते हैं घ्यान रख भी पा ओंगी बेवी को उठाते हुए बहुत डर लगता है कि बहुत गरगर बहुत डर लगता है अगर आप फस्त हैं मम्मा बनिये मेरे साथ ऐसा हुआ था आपके साथ हुआ है कि नहीं वो मुझे कमेंट बक्स में ज़रूर बताइएगा तो कुछ मैं आपसे बाते से शेयर करूँगी जो कि महाल क्रियेट हो जाता है कि हमारे घर में बेबी आया है दादी नानी सब खुशियों से घर भर जाता है सब जूमते हैं तो क्या होता है घर में जब बेबी होता है तो बहुत सरे रिलेटिव आते हैं देखने के लिए बेबी को दो महीने ने के लिए हाँ उठाना पड़ता है काई बारी मावा को मेरे बेभी ने फीड ने लिया थो मैँ बेभी को फीड करास करा दूं था करा दूं माँ उतना शार्प होगा और उसकी ग्रोथ के लिए सूना बहुत जरूरी है तो ये गलती मत करना कि आप बेबी को उठा के रिलेटिव को दे रहे हो और रिलेटिव को खुब खिला रहे हैं तो ऐसा बिल्कुल ना करें सबसे नंबर वन पॉइंट आप यही याद रखे कि ब बेबी सौ रहा है तो हर 2 तो घंटे में आफ फीर दो बहुत जरूरी है बेबी को क्या होता है कि जब बेबी सोता है ना उस राइमपे दो महहीने का बेदDon他 होता घोली जाल्द बीपीता भी नहीं है फ़िपंद होती है एक गर्माईश में रहता है वो मा के प 시...' हो बहार रहता है तो सबसे पहले बेबिे को फ़ोर में जब भी हो रहा हो साथिृों में युर्ड इसा नहीं लेंगी इसली हम अवा में बच्चे को लेके घूम रहे हैं तो बेबी को सर्दी जुखाम हो जाएगा जो कि उसकी सिहत के लिए हैल्दी नहीं है तो जितना आप उसकी कियर करोगी सर्दियों में उतना ही बहुत अच्छा होगा तो अब अच्छा सा वाम वाला बहुत चादा हाम हो सकती जल्दी से सर्दी जुखाम और चाती जगड लेती है और चाती जहां बच्चे की जगड़ती है तो उसे निमोनिया होने का डर रहता है तो इस बात का अपने ध्यान रखना है कि बेबी को बिल्कुल भी हवा ना लगे सेकंड पॉइंट है ये डिलीवरी के बाद अब क्या होता है जब बेबी छोटा है और हम बार बार उसे दूद पिलाते हैं उठा उठा के तो हमें ऐसा नहीं कि दूद फीड दिया और बेबी को हमने फिर से सुला दिया क्योंकि बेबी सो जाता है फीड लेके उस ताह में बे राषय होने का बहुत डर रहता है कि डाइपर यूज करते हैं तो इसको राषय हो जाते है क्योंकि सर्दिया है तो हम दिन में भी जाए तर डाइपर पाके रखते हैं न्यूबॉन बेबी के लिए गर्मे में तो चल जाता है बट सर्दियों में अकर बच्चा थोड़ा सा अब गीले में रह गया तो उस्का मूने का तुरंत डर रहता है तो आपने हर तीन घंटे में बेबी का डाइपर चैक करना है कि बैचे का डाइपर भर तो नहीं गया क्योंकि अगर लीख हुआ डाइपर टो ऑब्यस सी बात है वो गीले में रह गया तो उससे सर्दी हो या चुनकश हमाद राइबें यायद वह बहुत जहादा प्रिबेट पार्ट में तो आपने एक राइशे वाली क्रीम होती है ढूक्तर से तक्रीम लिख लिख लो की लिख लिखे यह बहुत पार दें डाइपर, जब भी आप चेंज करते बिदें नीख लो को डाइबें डिलीवरी अभी हुए है जन्वरी में, दिसंबर में या फरवरी में, बहुत ठंब का मौसम होता है। उस टाइम पर अपने ध्यान अखना है कि बेबी अगर रजाई में है कंबल में तो धीरे से कंबल खोलो। और कंबल के ही अंदर जो बेबी का छोटा कंबल होता उसको उसके ऊपर रखो चाती तक रखो और प्राइबेट पार्ट को अराम से साफ किया डाइपर निकाला और दूसरा डाइपर पना दिया गे ताकि बीबी को बिल्कुल हवा ना लगे एक दम बेबी को पूरा ब्लैंके जब भी धकार ले लेगा उसके बाद आप बेबी को सोने के लिए लिए लिटा सकते हैं इस बात का भी बहुत जादा ध्यान रखना है बेबी के लिए मोस्ट इपॉर्टे है ये भी कि जब भी फीड दे हर दो दो घंटे में अपने फीड देनी चाहे बेबी सो रहा हो या जाग रहा हो या वर किसी रिलेटिव के पास है बट उसकी फीड मिसना हो हर दो घंटे में फीड दो चाहे सुसू पोटी जितनी भी करता है हर दो घंटे में फीड देना है मा को ये भूलना नहीं है चाहे आपका फीड कम आ रहा है जादा अगर आप चाह रहा है कि मेरा फी पीड आने लग जाता है और बेबी को मिल्क सप्लाय में कोई प्रॉब्लम नहीं होती है बेबी आराम से मिल्क पीता है और सो जाता है तो बेबी का पेट बरा रहेगा तो इसली सोएगा और उसको वही हैबिट रहेगी कि आगे 2-2 खंटे में खिलां गे तो उसकी वही देज में ही दो-दो घंटे का गैब नहीं दिया उसे पिलाया नहीं फीड तो बेबी की वही हैबिट हो जाएगी तो उस ताइम पर आपने इस बात का ध्यान रखना है कि फीड हर दो घंटे में बेबी को देना है और उसके बाद आपने बेबी को टकार दिलानी है अब next question होत कि लिए से पौन से पौन से यूस करओं जितना हो सके माइल्द वाले प्रोड़क्ट देविए के लिए यूस करो सबसे माइल्ड वाले बहुत बैस्त राते हैं वही मैं अपने बेबी के लिए जू मैं ऐंना experience पर्सनल एक्सपियेंश शेयर कर रहे हूं कि मुझे हिमाले के प्रोडक्ट अच्छे लगे बहुत लाइट होते हैं हिमाले का आप सोप ले हिमाले के लिए क्रीम ले और उसका ही पाउडर ले अब वही यूज करें जादा माइल्ड मतलब जादा तेज वाले प्रोडक्ट कभ बहुत जादा ठंड लगने का डर रहता है तो सर्दियों में आप बेबी को डे और नाइट अगर आपकी न्यू डिलीवरी हुई है वे बहुत चोटा है चार पर्स दिन का तो डाइपर आप सब्सक्राइब दिन में और रात में यूज कर सकते हो अगर गर्मियों में डिली बेबी को ठंड नहीं लगेगी तो आप ऐसा कर सकते हो रात में यूज कर लो और दीन में नैपीज टंड है और बार-बार बेबी को हम चेंच करते हैं आप यसको बार बेबी को करता है तो थंड लगने का डर रहता है तो आप णर यू elét यूज कर सकते होग अपड़े अले तेन घंटे चलते हैं और एक दिन में आयार में डिन-दिन की बात करूं मैं तो आप तीन डाइपर यूज़ कर सकते हो एज़िली यूज़ हो जाता है बच्छा पॉटी कर देता है दो तिन बार तो 4-5 तुट दाइपर यूज़ हो जाता है क्योंकि न्यूबवन बेगी केसे करें कौन से तेल से करें बेबी की मसाज आ जब तक नहीं करतें जब तक उसकी गर्मनाल नहीं गिर जाती सब तक बिलकुल भी मसाज नहीं करनी है वैसे defense हैं तो बहुत धीयान रखना है कि बहुत थीएं नंगत NOTту Все जाप हैं को यहां और थाइस थंड पाव side और बेबी को कहीं से भी हवाल लगी तो उसकी चाती जगड जाएगी तो उस नहीं पे कमरा गरम हो बुलूमर लगा लो आप कहीं से भी विंडो ओपन ना हो हवा बिल्कुल भी क्रॉस ना हो रूम से तभी बेबी की मालिश करें और जब तक गरब नाल ना गीरे तब तक बेबी को नहलाना है और तब ही से अपने बेबी की मालिश करना शुरू करनी है हमारे यहां तो ऐसा होता है बाकि आपके यहां कैसा होता मुझे कमेंट बक्स में जरूर बताइएगा मेरे बहुत सारे वियूर्स के लिए बहुत हैल्प हो जाएगी तो मुझे भी आगे लेग दिन पहले बेबी की मालिश शुरू हो जाता है क्योंकि तब तक गरब अल पर beingRET लगाएगा करेम लगाएं पानी लगाएं क्या लगाएं तो गरब नाल के आपको कुछ नहीं लगाना है वह अपने आप ही गिरगए बस इतना धिहान रखना है कि जब बेबेको डाइ पहना रहे हैं या फिर आप नैपीस पहना रहे हैं तो गर्ब नाल के उपर बिल्कुल भी टच ना हूँ वरना पकने का रहता है बच्चों को और बहुत जादा बच्चा पेन में रहता है बच्चा रोएगा तो बस आराम से अपने बेबी को डाइपर पहनाना है और उसके ब बहुत सारे ममास को कॉष्चन होता है दो बड़ बेबी को नहला ले तो बेबी बहुत चोटा है अप एक बार ही नहलाएं तो बहुत अच्छा है पहले मौर्नी में मालिष कर दे और उसके बाद एक दो घंटे का गया दे के बेबी को हलके गुन-गुने पानी से नहलाते अ या सर्दियों में आपने नहलाना बेबी को गरब पानी से ही है और जब बेबी की गरब नाल गीर जाए उसके बाद ही आप बेबी को नहलाए और मसाज दें अब बहुत सारे कोशन दोते हैं ममा के कि मैम हम बेबी को जब नहला देते हैं तो क्या प्रोडक्ट लगाएं तेल क्रीम लगाएं क्या लगा शज़ी तो वहीं पर बेवी के कपड़े ले जाओ और नहलाने के बाद वहीं तावल से पाने को सफ करो और कपड़े बाथरूम में भी पहना दो क्योंकि बाथरूम है कमरे से डिस्तेंस पर होता है तो बेवी को लाते लाते थोड़ी बहुत हुआ वहां पर भी दियान रखना है कि उसे समच किया टावल से कपड़े प्नाके घ्त ळावा यहाँ अर। टाइम के बाद फैन की हावा उसे दिखाओ, on the sport मत दिखाओ, वरना सर्दी गरम से लग हो सकती है. मैम आप यह बताएं कि जब हम बेबी को नहलाते हैं, तो कौन सा सोप यूज करें, तो सोप मार्केट में बहुत हैं, बट मुझे तो जॉंसन का सोप बहुत अच्छा लगा, अपना परसनल एक्सपीरियंस शेयर करने हूं, जो मुझे अच्छा लगा, मैं वही बताऊंगी आ तो मुझे बहुत अच्छे लगे उनके प्रोड़क्ट क्योंकि ज्यादा फ्रैंकनेस नहीं है और बेबी के लिए ज्यादा खुश वाले चीज़े भी हाम होती है, तो मुझे बहुत अच्छे लगे प्रोड़क्ट, आप बताएं आप क्या यूज करते हैं, मैं तो यही र बेबी के मत लगा देना वाना बेबी जल जाएगा, नियू ममा, कई बार यही होता है कि हम तेल को टैस्ट नहीं करते और लगा देते हैं, बेबी का जलने का डर रहता है, तो जब भी कोई चीज प्रोड़क्ट यूज करो ना मैं तो क्या दवाई भी जब बेबी को पिलात आपकी D3 अगर आपको लगी होगी, डॉक्टर ने बोला होगा कि बच्चे को क्योंकि स्टार्टिंग के जब बेबी होता है, तो एक साल तक D3 यानि की कैल्शिम के दवाई लिखी होती है, बच्चे की बॉन्स के लिए बहुत जादा है तो अगर आपको डॉक्टर ने लि तो ऐसा कभी नहीं करना है कि बेबी ने दूद ने पिया, बेबी सो रहा है, तो आप उसको बेबी को गुद गुदिया करके या जैसे भी अपने गर्दन पे हिलाके उसको दूद पिलाना है, अब बेबी को क्या होता है, बेबी दो मेने आराम से सोता ही है, चाहता तर सोना içञा ही उसे पसंद है तो हम क्या करते बैबी को एक ही स्र rag Is a में और प्रैस हो जाता है एक साइड आडर को यह नगर बजाती है इस साइड लेफ्ट साइड engर को जाता है फिर मश्यूशन दो हमारे बच्चे का सर गोल कैसे रहेगा आपको क्या करना है बेबी को अलग अलग पार्स में सुलाना है मतलब सीधा सोरा तो थोड़ी देर के बाद बेबी को थोड़ा सा लेफ्ट साइड कर दो थोड़ा सा राइट साइड कर दो एक ही पोशन में बेबी को मत सुलाओ परना ब लगोर्स zodने से पति लिए गोल करें, क्या था दिन कोई सब्सक्रीजित तो उसकी कोई फुर्स एलिए तो ऑटकी निगोर्स भूप मेंकोट हुआ पूंहे सिंद किॉखिया थे टा दर्रै। तो हमें भी थोड़ा राश जैयी हो ता लेकिन घर में जो भी आपकी के एर कर रहा है वो उनको बोल दी जे कि बेबिको एक ही मोर पे मसूलाओ थोड़ा सा चेंज कर दो ताकि बेबी का सर गोल शेप में बना रहे बेबी का सर का दिहान अको बेबी के सर पर जो गवर जम जात स्पंज किया फटाफट कपड़े बनाए हो गया क्योंकि बेबी कहां जा रहा है यार कि वह गंदा हो गया उसे नलाना बहुत जरूरी है तो बस इतनी ही कियर करो बेबी आपका अराम से सर्दी है ना अराम से निकलेंगी कोई भी सर्दी चुखाम नहीं होगा सरसो का तेल ही लगाओ गरम नाल जब तक ना गिरे बिल्कुल भी ना नहला अब कहते हूं आप सोच रहों कि 5-6 दिन ना गिरे तो बच्चे को नहलाएंगे नी बच्चे को रिस्टेशन नहों तो देखो आपनी क्या करना है बेबी को गरम पाने से पंज कर दो कॉटन के कपड़े से पेट, हाथ, पैस, पंच कर दोगे, बस बेबी साफ है, कपड़े पहना दो, जब गरब नाल गिर चे उसके बाद आप नहलाना शुरू कर सकते हो, चाहे गर्मी में डिलियो चाहे सर्दी में, मगर सर्दी में थोड़ा सा नहलाना स्कीप करोगी, सर्दी नहला लगे बेबी को पहले सर्दी बचा लिए यानि कि उसकी साली सर्दी बची है, असा सभी दादी नानी कहते हैं, और यह बात सच है, पहले सर्दी अगर उसको लग गई ना, तो यानि कि फिर तो बच्चा आपके बाद में भी बीमार होता रहेगा, तो इन छोट-छोटी बातों का आप ध्य वीडियो में किसे नई टॉपिक पर कमेंट बॉक्स जरूर कमेंड करना कि आगे वीडियो को किस टॉपिक पर चाहिए मैं जल्दी से वीडियो ले आओगी तो चलिए फिर मिलती हूं नीए वीडियो में तो तक के लिए भाबाई टेके